मुसलमान क्या क्या है इनकी औकातें, इन्हें बकरी बना के उसने रख रखा है। बोले तो कोई। Arvind Kejriwal एक मैसेज देने में बड़े कामयाब रहे कि मैं rss और bjp से लड़ाई लड़ने वाला मैं अकेला हूं, congress नहीं लड़ पाएगी दिल्ली में। शोएब इकबाल बहुत शेर दिल्ली बनते थे, आज वो शेर बकरी बने हुए हैं, वो ब-, ब-, बक-, बकरिए दिल्ली बने हुए हैं। ये अमित शाह और, और, और नरेंद्र मोदी से जाके मिले और इन्होंने बाकायदा मीडिया की मौजूदगी में मीडिया से कहा कि अब हम मिलके काम करेंगे नरेंद्र मोदी अमित शाह के साथ। और शाहीन बाग में एक बार भी वो किसी प्रोटेस्ट में आना तो बहुत दूर बात रही, उन्होंने तमाम चैनलों पे कहा कि दिल्ली सरकार अगर मेरे अंडर में होती, पुलिस मेरे अंडर में होती, दिल्ली पुलिस, तो मैं चंद घंटों में शाहीन बाग के प्रोटेस्ट को ख़त्म करवा देता।
पुलिस।
मुसलमानों ने उनके लिए नफिल मांगे, रोज़े रखे, सड़कों पर सुबह से शाम तक वोटिंग करने के आज नती-, नताइज देख लीजिए। वो आदमी मैं पक्का कह रहा हूँ कि कच्चाधारी है, वो rss का एजेंट है। अन्ना हज़ारे का मूवमेंट था, वो भी rss की देन था। आज अन्ना हज़ारे क्यों नहीं बोलता है भाई पूरे मुल्क के मसाइल पर? <clears throat> उस टाइम rss की सपोर्ट से उसने कितना बड़ा प्रोटेस्ट किया, हाथ छुप साधे हुए कि धर्म के आधार पर कोरोना वायरस के लोगों का नाम डिक्लेयर करता है, शराबियों की लिस्ट जारी नहीं कर रहा। हजारों हजारों की तादाद में शराब की दुकानें खोल दी, मस्जिदें बंद करवा दी रमजान में कि कोरोना फैल जाएगा अगर नमाज पढ़ी मस्जिद में। आज क्यों नहीं उसे शराबियों से कोरोना लगता है कि कोरोना फैल रहा है शराबियों से?
दिल्ली सरकार का जो रवैया रहा है अब तक, किस तरीके से देख रहे हैं इसको? क्योंकि दिल्ली सरकार कोई आवाज़ नहीं उठा रही। दंगों में हुआ ये मामला और अब माइनॉरिटी कमीशन के।
देखिए, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस इलेक्शन से जनवरी फरवरी में जो असेंबली का इलेक्शन हुआ था, उस इलेक्शन से पहले Arvind Kejriwal एक मैसेज देने में बड़े कामयाब रहे कि मैं rss और bjp से लड़ाई लड़ने वाला मैं अकेला हूं, congress नहीं लड़ पाएगी दिल्ली में, और मैं, मैं इनके सख्त खिलाफ हूं और ये मुझे काम नहीं करने देते। हर जगह इस तरह का मैसेज देने की आ, कोशिश करी और जैसे ही ये इस इलेक्शन में कामयाब हुए, मेजॉरिटी में आए, तो सबसे पहले ये अमित शाह और, और, और नरेंद्र मोदी से जाके मिले और इन्होंने बाकायदा मीडिया की मौजूदगी में मीडिया से कहा कि अब हम मिलके काम करेंगे नरेंद्र मोदी अमित शाह के साथ। मिलके क्या काम करेंगे उसके नताइज आप देख रहे हैं कि क्या मिलके काम कर रहे हैं। एक बार भी जामिया में जितने बच्चे इंजर्ड हुए, जितने बच्चे हॉस्पिटल में एडमिट हुए, ये कहते हैं हम फ्री इलाज करवाते हैं, सब बच्चे किसी को देखने नहीं आए, एक बार भी सी NRC के ख़िलाफ़ नहीं बोले, एक बार भी जो जिस तरह से पुलिस की वर्किंग थी उसमें इन्होंने कोई दखल अंदाजी नहीं की कि जामिया कैंपस में घुस के किस तरह के बच्चों पे लाठी चार्ज किया। और शाहीन बाग में एक बार भी वो किसी प्रोटेस्ट में आना तो बहुत दूर बात रही, उन्होंने तमाम चैनलों पे कहा कि दिल्ली सरकार अगर मेरे अंडर में होती, पुलिस मेरे अंडर में होती दिल्ली पुलिस, तो मैं चंद घंटों में शाहीन बाग के प्रोटेस्ट को ख़त्म करवा देता जीतने के बाद।
पुलिस।
आप ये देखिए, मुसलमानों ने उनके लिए नफिल मांगे, रोज़े रखे, सड़कों पर सुबह से शाम तक वोटिंग करने के आज नती-, नताइज देख लीजिए। वो आदमी मैं पक्का कह रहा हूँ कि कच्चाधारी है, वो rss का एजेंट है। वो सिर्फ congress को डैमेज करने के लिए उसने ये जो अन्ना हज़ारे का मूवमेंट था वो भी rss की देन था। आज अन्ना हज़ारे क्यों नहीं बोलता है भाई पूरे मुल्क के मसाइल पर? <clears throat> उस टाइम rss की सपोर्ट से उसने कितना बड़ा प्रोटेस्ट किया, हाथ छुप साधे हुए। तो आज देखिए कि माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन ज़फ़रुल्लाह साहब, ज़फ़रुल इस्लाम साहब, ये दिल्ली सरकार की का एक पोस्ट है, उनके खिलाफ देशद्रोह का केस बना दिया, क्यों नहीं बोला भाई? और आज यहाँ पर पुलिस उनके घर में घुस जाती है। जमा देखिए, अफसोस की बात देखिए कि धर्म के आधार पर कोरोना वायरस के लोगों का नाम डिक्लेयर करता है, ये बताता है कि इतने ये हैं और इतने जमाती हैं। बड़े अफसोस की बात है। शराबियों की लिस्ट जारी नहीं कर रहा, हजारों हजारों की तादाद में शराब की दुकानें खोल दी, मस्जिदें बंद करवा दी रमजान में कि कोरोना फैल जाएगा अगर नमाज पढ़ी मस्जिद में। आज क्यों नहीं उसे शराबियों से कोरोना लगता कि कोरोना फैल रहा है शराबियों से? उसकी सोच वही है जो Arvind Kejriwal की, जो नरेंद्र मोदी और अमित शाह की है, जो rss की है। उसका देखिए, अब तो उसका चेहरा जाहिर हो गया मुसलमानों में। मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा तमाशा है मुसलमानों के चेहरे पे, जो, जो जि, जिस तरह से हमने समझाने की कोशिश की लेकिन उस टाइम पे नहीं समझ में आई। आज अल्लाह का शुक्र है, खुद ब खुद मुझे लगता है कि लोगों की समझ में आ गया है और इसका खमियाजा पार्लियामेंट के इलेक्शन में आप इसको Arvind Kejriwal को जाहिर हो जाएगा।
पार्टी में जो मुस्लिम चेहरे हैं, क्या वो भी कुछ नहीं कर पा रहे मुस्लिम अवाम?
देखिए, देखिए Arvind Kejriwal, मुसलमान क्या, क्या है इनकी औकातें, इन्हें बकरी बना के उसने रख रखा है। बोले तो कोई, बोलने की हिम्मत दिखाए, जुर्रत दिखाए। हम आज भी कह रहे हैं, हम congress में रहते हुए भी कांग्रेसियों के खिलाफ अगर हमें लगता है कि गलत है या अपने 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 समाज या अपने अपनी कौम मिल्लत के खिलाफ कहीं लगा, हम खड़े होकर डट के बोलते हैं। Arvind Kejriwal जब congress ने सपोर्ट दिए, मैंने उसकी धज्जियां उड़ाई बटला हाउस इनकाउंटर के इंक्वायरी को जब मना किया, मैंने कहा कि congress कहेगी मैं नहीं करूंगा सपोर्ट Arvind Kejriwal को, जब मैं M.L.A जीत कर आठ जीत कर आए थे। इनकी किसी की भी हिम्मत नहीं है। शोएब इकबाल बहुत शेर दिल्ली बनते थे, आज वो शेर बकरी बने हुए हैं, वो बकरी दिल्ली बने हुए हैं। बोले तो इनकी अमानत की क्या औकात है, वक्फ बोर्ड से कान पकड़ के बाहर को खड़ा कर दिया भ्रष्टाचार में Arvind Kejriwal ने। हिम्मत है, राल टपकती है कि फिर से कैसे ही मैं चेयरमैन बन जाऊं, चुप्पी साधे बैठा हुआ है घर पे।
क्योंकि लोगों ने इनको अपना हिमायत समझ के ही तो सरकार में पहुंचाने की कोशिश की थी।
ये कुछ नहीं है Arvind Kejriwal के के सब सब पिछलग्गू हैं, इनका अपना वजूद नहीं है। ये Arvind Kejriwal के दमखम पे जीत कर आए हैं। हट के जीत लड़ा लेना इलेक्शन, मैं इंडिपेंडेंट जीत कर आया हूँ। ये लड़के देख लें, शोएब इकबाल वो बनते थे बहुत तीस मार खां, इंडिपेंडेंट लड़ लेते ना, congress से लड़ लेते, ये लड़ लेता है इंडिपेंडेंट, और ना ये ये गालियां खाएंगे Arvind Kejriwal की, उन्हें इन्हें औकात में रखेगा और ये वहीं रहेंगे आम आदमी पार्टी के। ये Arvind Kejriwal के ख़िलाफ़ नहीं बोल सकते, चाहे अमानतुल्लाह हो, चाहे शोएब इकबाल हो, इमरान हुसैन हो, और दो तो वो अभी नए बनकर आए हैं ना, इनका अपना जनाधार नहीं है।
तो जिस तरीके से माइनॉरिटी कमीशन के ज़फ़रुल इस्लाम साहब ने जो जमात का एक अलग से इन्होंने कॉलम बनाया था, इस पर आपत्ति जताई और लेटर लिखा, तो क्या उसका नतीजा भुगतना पड़ रहा है?
देखिए, उसमें मुझे ज़फ़रुल इस्लाम साहब का रोल पसंद नहीं आया। लिस्ट जारी करी थी मीडिया के सामने बैठ के Arvind Kejriwal ने, तो सीधे Arvind Kejriwal को कटघरे में ज़फ़रुल इस्लाम साहब को खड़ा करना चाहिए था। उन्होंने तो एक गोल मोल कर दिया कि अलग से जमातियों की लिस्ट नहीं करनी चाहिए। ये कहते हैं कि नोटिस इशू करते Arvind Kejriwal को। मुझे ज़फ़रुल इस्लाम साहब का ये रोल पसंद नहीं आया था उस टाइम पे। मैं ठीक है, मैं जो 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 सही बात होगी ज़फ़रुल इस्लाम साहब की, मैं उनकी हिमायत करूंगा, लेकिन अगर वो गलत होंगे तो मैं गलत भी कहूँगा। ज़फ़रुल इस्लाम साहब ने जो नोटिस इशू किया वो दिल्ली सरकार को किया, पुलिस को किया। लिस्ट शाये कौन कर रहा है मीडिया के सामने, बोल कौन रहा है? Arvind Kejriwal. नोटिस में Arvind Kejriwal का नाम लिखना चाहिए था ज़फ़रुल इस्लाम साहब को। क्या आप जवाब दीजिए कि आपने अलग से जमातियों की लिस्ट कैसे शाये करी?
मुझे इस बात पे एतराज़ है ज़फ़रुल इस्लाम साहब के उस नोटिस पे। लेकिन हाँ, इस वाले इशू पर जिस पे उन पर देशद्रोह लगा, मैं ज़फ़रुल इस्लाम साहब के साथ खड़ा हुआ हूँ। ये हिम्मत तो उन्हें Arvind Kejriwal के खिलाफ भी दिखानी चाहिए थी। तो हक पे अगर आपको रहना तो हर जगह हक पे ही रहना है। ये नहीं कि आप दुरंगी तिरंगे रोल अदा करने लगेंगे तो आप डाउटफुल खड़े हो जाएंगे, आप कटघरे में खड़े हो जाएंगे। कि Arvind Kejriwal ने आपको माइनॉरिटी का चेयरमैन बना दिया तो मैं Arvind Kejriwal के खिलाफ नहीं बोलूँगा, चाहे वो मुसलमानों को गालियाँ दे, लेकिन मैं bjp rss के खिलाफ बोलूँगा। तो उस टाइम पे उन्हें Arvind Kejriwal के खिलाफ बोलना चाहिए था।
आपकी तरफ से अब क्या कार्रवाई रह रही है या रहेगी, जिस तरीके के ये हालात बने?
देखिए, हमारे लिए कोई ज़फ़रुल इस्लाम साहब कोई मुद्दा नहीं है। हमारा मुद्दा है अपनी कौम और मिल्लत के साथ।
कौम के साथ, कौम के साथ।
जो भी फ़र्द हो, चाहे वो किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे किसी सोशल एक्टिविस्ट हो, हमें ये लगता है कि CAA NRC और और दंगों के नाम पे अगर उसको टेरराइज़ किया जा रहा, उसको परेशान किया जा रहा, उस पर लीगल दफ़ाएँ लगाई जा रही हैं, उसको जेल में ठोसा जा रहा है, हम हर उस फ़र्द के साथ हर इंसानियत की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम उसके साथ खड़े नज़र आएंगे, हर प्लेटफॉर्म पर खड़े नज़र आएंगे। और ज़रूरत पड़ी तो हम लॉकडाउन को ब्रेक करेंगे और हम सड़कों पर आएंगे। मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं लीड करूंगा, चाहे फिर से हमें जामिया पे बैठना पड़ जाए, चाहे हमें तेरह ए शाहीन बाग की रोड पे फिर बैठना पड़ जाए, हम बैठेंगे, हम डरेंगे नहीं।